मुंबई चा पावस का सावजूर्फ पावसा पर भरो सानाए का मूंबई चे लपड़ा होता हर सार पावसा अथौरडी की पोल खोल सब्सक्राइब करते हैं वादों का असर मुंबई के सड़कों पर दिखता है वादे ऐसे की जो पूरे नहीं होते हैं और वादे कुछ अवसे जो एक अधूर हो जाते हैं हैं वैसे हर साइब के तरह मुंबई में ब्यांसी करोड़ेगा फंड निकालती सड़क पर लेखा है जहां पर हर सड़क एक बहुतनी सड़क बनाने की जो बात भी एंसी और सरकार करती है लेकिनों ग्राउंड जीरो पर जीरो पर पर देखा है कि यह जो इलाका जो सड़क सड़क बनाए गई है और दूसरी तक आगर आपको दिखाओं के लिए तो वहां पर अधर भी अच्छे तरह के सड़क है लेकिन जो यह बीच का सड़क है उसका ना कोई बाप है ना कोई मारी बाप है आत्रकार प्यूंड लेकिन जंता परिशान इन गड़क सब्सक्राइब के लिए लेकिन गड़क बनेख सब जांटीये तो कब लाना कब कहा से पड़कना है नोख कि पिर हदा रों का फंड। सडक बू.선 लाती है लेकिन का को था मैरे बन्सून आते हां कि इन सब्कों पर देखी और जीुई अपर काउंघेश को राती द्वारा की अटेशन किया गया सबस्ट या कर लेकर जयां कि अधिन प्रकार नहीं कर रही है यहां कि भीमसी नहीं पर रहे है तो हम लोग को करना ही पड़ेगा ना तो ऐसे करेंगा यह ब्यंसी का काम है सपुज करें आगर हम लोग नहीं करेंगे तो कोई भी गिरेगा किसका भी हाथ मुती बख़ा को इस सब्सक्राइए तो इस ए प्रसे healthier हम बीजेद करेंगे स्यक्राइग नहीं करेंगी जर्टाहल expect तो अशर पड़ेगा अगर नहीं होगा तो कोई बाती में आने वाले इलेक्शन में जनता उनको दिखाएगी उनकी आउखाद जी जे और हमने देखाएगा जी सरकार का विरोथ किया उसकी BMC की अर्थी उतारी आप सोचते हों कि अर्थिक तो मयत मरेव इंसान की उतारी आती आने वाले साल में जो BMC का इलेक्शन होने वाला उस पर क्या कॉंग्रेस जीत पाएगी या भाजपा सरकाव शिंदे गुट की शिवस्तिना जीतेगी यह चर्चा के विश्य हो अब हम आपके साथ बताएंगे जिस तरक से यहां की नगर से भी का प्रूम नगर सिरा कहें ड खड़ों के बज़े से आम जंता को बहुत तक्लीफ हो रही है कई जगह पे बाइक स्किड होके लोग उसमें खड़ों में गिर रहे हैं कई लोगों की मौते भी हो चुकी है मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि ये शिंदे सरकार जो कहती है वो करती है क्या मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि सीएम जो है जो है क्या मंत्री जो कहते हैं मुंबई के वो करते हैं क्या करोरों का फंड आज बीमसी त्वारा खड़े भरने के लिए न्युक्त किया ग प्रोर की राशी को किया गया लेकिन मैं आपसे बताना चाहती हूं कि ये खड़े भरे क्या आप देख रहे हों हम आज दुर्गा नगर पे खड़े हैं हमारे यहां दो वॉड इसमें आते हैं एक वॉड नमर 28 हनुमा नगर और एक रांती नगर दोनों के बीच में ये हैं ये जूड बोलते हैं वो जमीन पे आएं या देखें लोगों को कितनी तकलीफ आप देख रहे हो उस खड़े में कितना डीप खड़ा था वो कितने लोगों की जाने जा सकती हैं इसलिए हम आज हमारे सभी कॉंग्रेस के वरिष्ट सीनियर कारेकरता वहिलाएं कारेकरता को ले नुकित हो गया है कही कुछ कढ़ी नहीं आपका कहिना चाहिए बिलकुल गलत बोलते हैं जूड बोलते हैं दुनिया के और लोगों के तो जिस ततरीके से आप देख लो खड़ें में ही पूरी मुंबई भर चुकी है, खड़े ही खड़े हैं, आप खुद जाँ खड़े वो एक खड़ा है, तो आप कैसे बोल सकते हो कि खड़ा मुक्त है इस मुंबई, ये सरकार जो है ये निकमी सरकार है, ये सरकार जो है ये जूटी सरकार है, ये सरकार लोगों अपने personal life में खर्चा करती है ये सरकार totally fail हो चुकी है जणता आने वाले समय में जो election हुआ है आने वाले समय में जो election होगा उसमें जणता इनको सबग सिखाईगी और मैं ये कहती हूँ कि election क्यूं नहीं करवा रहे हैं क्यूंनी करवा रहे हैं वो जूट बोल रहे हैं, ये पूरी जूटी सरकार है